आज मध्य प्रदेश दौरे पर रहेंगे jp nadda. टीकमगढ़, Riwa, Satna में चुनावी सभाएं करेंगे। बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में चुनाव प्रचार करेंगे। तीन जिलों में jp nadda चुनावी रैलियां करेंगे। मध्य प्रदेश में मिशन उनतीस पर हैं jp nadda, तो मिशन उनतीस के तहत ही भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश में काम कर रही है, क्योंकि एकमात्र छिंदवाड़ा सीट उसको भी अपने पाले में आने का दावा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किया जा चुका है, क्योंकि छिंदवाड़ा में चुनाव हो चुका है, वोट डल चुके हैं। चार जून को नतीजे आएंगे, लेकिन मुख्यमंत्री भी कॉन्फिडेंट है कि छिंदवाड़ा भी इस बार भारतीय जनता पार्टी जीत रही है। जी मीडिया संवाददाता आकाश द्विवेदी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। आकाश, jp nadda आज फिर से मध्य प्रदेश के दौरे पर रहने वाले हैं, कौन कौन सी लोकसभा सीटों को साधेंगे?
देखिए, जैसे जैसे चुनाव की तारीखें नजदीक आ रही हैं दूसरे और तीसरे चरण की, भारतीय जनता पार्टी अब पूरी तरीके से चुनावी मूड में नजर आ रही है और तमाम जो दिग्गज नेता हैं वो दिग्गज नेता चुनाव प्रचार में जुटे हुए हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda आज टीकमगढ़, Riwa और सतना इन तीन जिलों के दौरे पर रहेंगे। दो जिले इसमें विंध्य संभाग में आते हैं और विंध्य में इस बार सतना लोकसभा सीट पर कांटे की टक्कर मानी जा रही है। कल यहां पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी बड़ी सभा को संबोधित किया था। माफ कीजिएगा, दो दिन पहले खड़गे यहां पर पहुंचे थे और आज jp nadda यहां पहुंच रहे हैं।
हम्म।
दरअसल अगर यहां के सियासी समीकरण की बात करें, सिद्धार्थ कुशवाहा कांग्रेस पार्टी के विधायक, इसके साथ ही गणेश सिंह भारतीय जनता पार्टी के फिलहाल सांसद, दोनों विधानसभा चुनावों में भी आमने सामने थे और एक बार फिर से लोकसभा चुनाव में भी आमने सामने नजर आ रहे हैं।
जी।
इस सीट पर सतना और Riwa दोनों सीट पर अब अगर हम बात करें तो यहां बसपा का भी थोड़ा बहुत होल्ड माना जाता है।
हम्म। हम्म।
नारायण त्रिपाठी जो बीजेपी के बागी विधायक रहे हैं वो बसपा के प्रत्याशी सतना से हैं, यानी कि अगर वोट कटे तो वो भारतीय जनता पार्टी के ही कटेंगे। तो ऐसे में सतना सीट को मजबूत करने बीजेपी जुटी हुई है। दूसरी ओर Riwa सीट पर भी लगभग इसी तरीके के सियासी समीकरण है। टीकमगढ़ बुंदेलखंड का इलाका है और यहां पर भी आज jp nadda बड़ी जनसभा को संबोधित करेंगे।
ठीक है। ठीक है आकाश, आप बने रहिए हमारे साथ, आगे भी कुछ और जानकारियां आपसे लेंगे। तो देखिए, मध्य प्रदेश की उनतीस की उनतीस सीटें जीतने का दावा बीजेपी कर रही है। छिंदवाड़ा की बात करें तो एकमात्र ऐसी सीट जिसको बीजेपी अपने पाले में नहीं कर पाई थी, लेकिन अब कोशिश यही है और क्योंकि मतदान भी हो चुका है तो यही कहा जा रहा है बीजेपी की ओर से कि ये छिंदवाड़ा सीट भी अब उनके पाले में है।